दिए इस कीज़ दिए दिए इस की ओर से भारत के प्रमुक गवर्नर जनरल तथा वाई सराय ऑफ इंडिया पर शुरू हो रही इस नई सीरीज में आप सभी का स्वागत है भारत में ब्रिटिश शासन के चलते बरसों से च्छाई काली अंधेरी रात में कुछ छण के लिए एक उम्मीद का दीपक लेकर आने वाले लौड रिपन ने सन 1880 में वाई सराय ऑफ इंडिया का पद सभाला आज हमारे भारत में लोकल सेल्फ गवर्मेंट यानि इस्थानी स्वशासन पूर्ण रूप से इस्थापित हो चुके हैं लेकिन कुछ इसी तरह के इस्थानी स्वशासन की पहल करने का श्रे लौड रिपन को दिया जाता है जिसने सन 1880 में पहली बार भारत में इस्थानी स्वशासन सम्बंदी सरकारी प्रस्ताव पर जोड दिया इसी वज़े से उसे फादर आफ लोकल सेल्फ गवर्मेंट इन इंडिया भी कहा जाता है लंबे अर्से से कठिन परिस्थितियों से जूज रहे श्रमिकों के हित में बिटिश शासन द्वारा पहली बार एक सराहनी कदम उठाया गया जिसके तहट First Factory Act 1881 पारित कर कई श्रमिक सुधार किये गए इंडियन प्रेस को प्रताडित करने के उद्देश्श से लिटन के समय लागू हुए वरनाकुलर प्रेस एक्ट को लॉड रिपन द्वारा सन 1882 में रद्द कर दिया गया लॉड रिपन के वाय सराय ओफ इंडिया के पदपर रहते हुए ही सन 1882 में सर विलियम हंटर की अध्यक्षता में एक एजुकेशन कमीशन का भी गठन हुआ इस हंटर कमीशन ने प्राइमरी, सेकेंडरी और विमेन एजुकेशन के सुधार के दिशा में कई प्रस्ताव दिये ब्रिटिश काउंसिल ओफ इंडिया के लीगल एडवाइजर कर्टिसी पेरेगरिन इलबर्ट द्वारा तैयार किये गए इलबर्ट बिल का प्रस्ताव सन 1883 में लॉर्ड रिपन द्वारा लाया गया जिसने पहली बार भारतिय जजजस को इंगलिश जजस के एकवल खड़ा कर दिया था अंग्रेजों द्वारा कड़े विरूद के चलते इस बिल को रिपन द्वारा वापस ले लिया गया इस घटना ने भारतियों के सामने अंग्रेजों की असली नियत को भी और भी इस्पष्ट करने का प्रयास किया मैसूर जो कि संद 1831 से लगातार ब्रिटिश शासन के कबजे में था वाइसराय ओफ इंडिया लौड रिपन द्वारा पारित किये गए रंडीशन एक्ट ओफ 1881 के तहट मैसूर रियासत को दोबारा गठित कर वुडेयर डाइनस्टी को सौप दिया गया जिसकी कमान चैम राजेंद्र वाडियार ने संभाली इसके अलावा नियमित जनगडना की शुरुवाद भी 1881 में रिपन के समय में ही हुई थी महामना मदन मोहन मालवीय ने लौड रिपन को सबसे प्रसिद वाइसराय ओफ इंडिया कहा था भारतियों के हित में किये गए कारेयों के लिए उसे ब्रिटिश शासन का शत्रू भी कहा जाता है इस्थानी इस्तर पर नन्ने नन्ने कदमों को बढ़ाते हुए चलता आ रहा इंडियन नेशनल मोवमेंट वाइसराय ओफ इंडिया लॉड डफरिन के समय ही एक टर्निंग पॉइंट तब ले लेता है जब एओ हूम की पहल से सन 1885 में इंडियन नेशनल कॉंग्रेस की स्थापना होती है लेकिन कुछ समय के अंदर ही अंग्रेजों का रवईया इंडियन नेशनल कॉंग्रेस के प्रती कठोर हो जाता है जिसकी पुष्टी डफरिन के कथन द्वारा होती है जिसमें उसने कहा था कि I.N.C. is a microscopic minority and its demands as big jumps into the darkness सन 1885 से 86 में तीसरा आंग्ल बर्मा युद्ध लड़ा गया जिसका नेत्रत्र डफरिन ने किया था लगभग दो साल तक चले इस युद्ध का कारण था बर्मा के शासक द्वारा बर्मा वे विस्थापित एक ब्रिटिश ट्रेडिंग फर्म पर लगाया गया भारी जुर्माना तथा बर्मा और फ्रांस का बढ़ता मेल जोल ब्रिटिश द्वारा जीते गए इस युद्ध के परिडाम स्वरूप बर्मा का भारत में विलै हो गया सन 1886 में डफरिन द्वारा एटकिशन कमीशन का गठन हुआ जिसका उद्देश भारतियों के पबलिक सर्विसेज जॉइन करने से संबंधित प्रस्ताव देना था इसके अलामा इसी समय इंडियन काउंसिल एक्ट 1892 भी लागू किया गया जिसने नॉन ओफिशियल सीर्स के लिए पहली बार इंडारेक्ट इलेक्शन की जलक दिखलाई सिर्फ इतना ही नहीं 1892 के इसी एक्ट ने पहली बार बजट पर चर्चा करने की शक्ती लेजिसलेटिव काउंसिल को प्रदान की इतिहास की प्रमुख घटनाओं में शामिल डूरंड कमीशन 1893 का गठन भी लैंस डाउन के समय किया गया था जिसका उद्देश प्रिटिश इंडिया तथा अफगानिस्तान के बीच सीमा तै करना था जिसे डूरंड लाइन कहा गया ब्रिटिश प्रदानमंत्री विलियम ग्लैड स्टोन द्वारा सन 1893 में ब्रिटिश इंडिया के अफीम के व्यापार की तहकीकात के लिए रॉयल कमीशन ओफ ओपियम का गठन किया गया लैंसडाउन की सरकार द्वारा सन 1891 में एज ओफ कंसेंट एक्ट भी पारित किया गया जिसका बाल गंगादर तिलक जैसे कई बड़े बड़े नेताओं ने कड़ा विरोध जताया था